नमस्कार दोस्तो हमारे चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो हींग की तासीर काफी गर्म होती है इसलिए सिर्फ एक चुटकी हींग को आदा कप पाने में मिलाकर पीने से ना सिर्फ पाचन तंतर ठीक रहता है बल्कि कई अन्य प्रकार की बिमारिया भी ठीक हो जाती है दोस्तो आज हम आपको बताएंगे हींग के कुछ ऐसे फायदे जिने आप अपने जीवन में अपना सकते हैं दोस्तों कई बार दातों में कीडा लग जाता है तो ऐसे में रात को सोते समय दातों में हींग दबा कर सो जाएं ऐसा करने से दातों के कीडे अपने आप निकल जाएंगे अगर दाद खाज घुजली जैसे चर्म रोग हो जाते हैं तो इन पर हींग को पानी में जिसकर लगा लें ऐसा करने से चर्म रोगों में फायदा मिलेगा दोस्तों खाने से पहले घी में भूनी हुई हींग और अद्रक का एक टुकड़ा मक्षन के साथ लेने से भूख ज़्यादा लगती है अगर आपको सांस से जुड़ी हुई कोई समस्या है तो थोड़ी सी हींग में एक चमत शहद और आदा चमत सफेद प्याज का रस मिला लें साथ ही इसमें आदा चमत सुपारी का रस और सूखी अधरत भी मिला लें इस मिश्रण का थोड़ी थोड़ी मात्रा में शेवन करें ऐसा करने से बहुत जल्दी ही सांस की बिमारी से आपको निजात मिलेगी तो उमीद है दोस्तों आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी होगी हमारा आपसे निवेदन है अगर जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद